जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल स्टूडेंट पॉइंट VD में। तो I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो हम Physics का 25 days crash course कर रहे हैं, जिसमें आज हमारा डे नंबर 20 है। इससे पहले हमने डे नंबर 19 तक की वीडियोस कंप्लीट कर ली है और हमारा मैक्सिमम सिलेबस भी कंप्लीट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट फार्मूलाज, जिससे हमारे पेपर में आपको न्यूमेरिकल देखने को ज़रूर मिलेगा। तो अब मैंने यहाँ पर आपको सारे फार्मूलाज लिख दिए हैं जो Physics से रिलेटेड जो भी न्यूमेरिकल बनने के जिससे चांस होते हैं वो सारे फार्मूलाज आपको एक साथ मिल जाएंगे। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री मिल जाएगी और जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल रहेगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक ज़रूर करना और share करना। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे फोर्स का formula. फोर्स का formula क्या होता है? M into A, mass into acceleration हमारे पास formula होता है। एम मैंने मास, ए मैंने इलेक्शन एक्सलेशन। ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास प्रेशर। प्रेशर का formula होता है फोर्स पर यूनिट एरिया। ठीक है, फोर्स पर यूनिट एरिया हमारे पास प्रेशर का formula होगा। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारे पास इम्पल्स। इम्पल्स का formula होता है फोर्स इंटू टाइम। ठीक है, इम्पल्स का formula क्या होता है? फोर्स इंटू टाइम। आपको फोर्स दे रखी होगी या आपको मास या एक्सलेशन दे रखा होगा, जिसमें ऐसे फोर्स का formula क्या होता है? Mass into acceleration multiply time. ठीक है, तो इनमें से या तो मास दिया होगा, एक्सलेशन दे रखी होगा, आपको टाइम निकालना होगा, या इम्पल्स दे रखा होगा। ठीक है, वैसे अभी तक इससे न्यूमेरिकल नहीं आया है, इससे बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल आए हैं। नेक्स्ट हमारे पास स्पीड का formula था, आप सभी को पता होगा दोस्तों क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड का formula क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम, सिंपल सा होता है। आपको एक और चीज़ बता दूं कि अगर स्पीड मीटर पर सेकंड में दे रखी हो, अगर, अगर उसके किलोमीटर बनाने हो तो कई बार आपको क्या होगा, ऑप्शन में मीटर में दे रखा होगा कि उसके किलोमीटर बनाने होगा तो एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर किलोमीटर के मीटर बनाने हो, किलोमीटर के मीटर पर सेकंड बनाने होगा तो फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, या आप थाउजेंड करके भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी होती है हमारे पास u plus v upon two. U मैंने क्या होता है दोस्तों, इनिशियल वेलोसिटी, और v मैंने क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी अपॉन टू, जिससे हमारे पास एवरेज वेलोसिटी निकल जाती है। Initial velocity plus final velocity को जब हम प्लस करते हैं और डिवाइड बाय टू करेंगे तो हमारे पास एवरेज वेलोसिटी निकल जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास एक्सलेशन का formula. एक्सलेशन का formula होता, होता है हमारे पास a is equal to v minus u upon t. Acceleration का formula क्या रहता है हमारे पास, a is equal to v minus u upon t रहता है। ठीक है, इसमें दोस्तों कई बार a is equal to v minus u upon t भी रहता है। कई बार इस फार्मूले को मॉडिफिकेशन में कैसे लिखते हैं दोस्तों, इस t को पर ले जाएंगे तो a t is equal to v minus u भी लिख देंगे। ठीक है, यहाँ से हमारे को अगर v की वैल्यू निकालनी हो तो ये क्या बन जाएगा, v की वैल्यू, ये u कहाँ चल जाएगा, परे चल जाएगा, माइनस का है तो पर जाके क्या बन जाएगा, प्लस का। तो v is equal to क्या बन जाएगा, u plus A T भी बन जाता है। तो इसी फार्मूला का मॉडिफिकेशन है ये, v minus दोस्तों क्या था, अगर हम टी को परे ले जाएंगे तो क्या बन जाएगा, A T, A T is equal to V minus U, ठीक है, यू को परे ले जाएंगे तो U plus A T V is equal to, तो ये हमारे पास इसी का formula का मॉडिफिकेशन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास हमने तीन इक्वेशन ऑफ मोशन की थी, ठीक है, जिसमें तीनों इक्वेशन ऑफ formula के फॉर्मूले हमारे पास v is equal to U plus A T, ठीक है। दूसरा क्या है, S is equal to U T plus half A T square. तीसरा हमारे पास v square minus U square, v square minus U square is equal to two A S, ठीक है। ये हमारे पास तीनों इक्वेशन ऑफ मोशन के फॉर्मूले हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आपको न्यूमेरिकल ज़रूर आएगा। इनमें से आपको दो चीज़ें दे रखी होगी, एक चीज़ आपको निकालनी होती है, ठीक है। तो सिंपल से न्यूमेरिकल होते हैं, सिर्फ formula में वैल्यू भरनी होती है। इससे प्रीवियस ईयर वाली प्रीवियस जो वीडियोस थी डे नंबर 19 की, जिसमें हमने जितने भी न्यूमेरिकल आपके exam में आए थे वो मैक्सिमम सॉल्व किए थे, ठीक है। तो आपको उस वीडियोस में जाके भी आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कैसे formula पुट करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास लीनियर मोमेंटम, इससे भी बहुत क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं exam में, ठीक है। लीनियर मोमेंटम का formula क्या होता है, P is equal to, linear momentum को किससे डिनोट करते हैं, पी से डिनोट करते हैं। क्या formula होता है, मास इंटू वेलोसिटी, इसका formula होता है एम वी, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास रिकॉयल ऑफ गन, इससे भी न्यूमेरिकल देखने को मिलता है दोस्तों, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिकॉयल ऑफ गन का formula क्या होता है, M one V one plus M two V two which is equal to zero, ठीक है। क्या formula होता है, M one V one plus M two V two is equal to zero, जिसमें से आपको अगर we to निकालना हो तो क्या कैसे निकालेंगे दोस्तों, इसको पर ले जाएंगे, क्या बन जाएगा, minus M one V one बन जाएगा, ठीक है। ए मल्टीप्लाई करेगा, पर यहाँ जाके क्या करेगा, डिवाइड करेगा तो एम टू बन जाएगा, तो ये इसका formula बन जाता है। अगर we to निकालना हो तो we to का formula क्या बन गया, minus M one V one upon M two, ठीक है। ये हमारे पास recoil of, recoil of gun का formula होता है, ठीक है। इसी से मॉडिफिकेशन होती है फॉर्मूले की। नेक्स्ट हमारे पास वर्क का formula, वर्क का formula होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो force dot into dot product होता है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का दोस्तों, क्रॉस प्रोडक्ट नहीं होता है, मैंने अपनी वीडियोस में करा रखा है। वर्क का formula क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स दिया होगा आपको, डिस्प्लेसमेंट भी दी होगी। कई बार ये दोस्तों वेक्टर्स फॉर्म में दिया होता है, मतलब आई जे और के की फॉर्म में दिया होता है, आई कैप जे कैप और के के फॉर्म, के कैप में, ठीक है। तो उसमें दोस्तों क्या करना है, आपस में इनको मल्टीप्लाई ही करना होता है, ठीक है, वहाँ से सिंपल आंसर निकल जाता है। तो कुछ और यूनिट से जो कई बार exam में पूछ लेते हैं, वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके बराबर होता है, one point six into ten is power minus nineteen कुल जूल के बराबर, ठीक है। और मेगा इलेक्ट्रॉन किसके बराबर होगा, मेगा इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है दोस्तों जब भी मेगा लग जाए तो टेन इज पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। जब हम इसी को क्या टेन इज पावर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर क्या होंगे, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाती है प्लस, तो माइनस के नाइनटीन प्लस के सिक्स हो जाएंगे, तो माइनस नाइनटीन प्लस सिक्स कितने आ जाएंगे हमारे पास, आएंगे माइनस थर्टीन बच जाएंगे। तो क्या आ जाएंगे हमारे पास मेगा इलेक्ट्रॉन की value minus one point six into ten is power minus thirteen value आ जाएगी।
वन किलो वाट आवर किसके बराबर होता है? ये होता है हमारे पास three point six into ten S power six joule के बराबर होता है। और वन कैलोरीज किसके बराबर होती है? Four point one eight six joule के बराबर होती है। ठीक है, ये मैंने ही लिख लिए, इंपॉर्टेंट है चारों ही। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास काइनेटिक एनर्जी का formula. काइनेटिक एनर्जी का formula क्या रहता है दोस्तों? आप सभी को पता होगा, हाफ एम वी स्क्वायर रहता है, जिसमें एम क्या है दोस्तों? मास है, और वी क्या है हमारे पास? वेलोसिटी है। इसका अपडेट वर्जन कई बार मोमेंटम की फॉर्म में भी कई बार क्वेश्चन दे रखते हैं, तो मोमेंटम की फॉर्म में भी इसका formula क्या रहता है? K is equal to P square upon two M रहता है। ठीक है, कई बार आपको मोमेंटम की वैल्यू दे रखी होगी, ठीक है, या कई बार आपको मोमेंटम की वैल्यू दे रखी होगी, मास दे रखा होगा, तो काइनेटिक एनर्जी निकालनी होती है। तो ये कई बार इस काइनेटिक एनर्जी का ये वाला formula भी इन टर्म ऑफ मोमेंटम। ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी का formula का वर्क डन कैसे निकालते हैं हम? एम जी एच निकालते हैं। एम मैंने मास, जी मैंने ग्रेविटी और एच मैंने क्या होता है इसका? हाइट होती है। ठीक है दोस्तों, स्प्रिंग कांस्टेंट, स्प्रिंग कांस्टेंट कैसे निकालते हैं हम? K is equal to force per unit displacement. Impulse कैसे निकालते हैं दोस्तों? फोर्स मल्टीप्लाई टाइम। ठीक है, और हमारे पास स्प्रिंग कांस्टेंट कैसे निकालते हैं हम? फोर्स पर यूनिट डिस्प्लेसमेंट, ये भी हमारे पास इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इन दोनों से दोस्तों न्यूमेरिकल आते हैं, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी से न्यूमेरिकल आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास पावर, इससे भी आपको न्यूमेरिकल देखने को मिल जाते हैं। तो पावर क्या होता है हमारे पास? वर्क अपॉन टाइम। ठीक है, पावर क्या रहता है हमारे पास? वर्क, डब्ल्यू मैंने वर्क, टी मैंने टाइम। ठीक है, और पावर कई बार इन टर्म ऑफ अगर आप वेलोसिटी लिखोगे तो पावर होता है फोर्स इंटू दोस्तों वेलोसिटी, ये भी इंपॉर्टेंट है, फोर्स इंटू वेलोसिटी रहता है पावर। ये कैसे रहता है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। वर्क, वर्क किसके बराबर होता है? Force into displacement, force into displacement upon time. ठीक है, वर्क को क्या लिखा हमने? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट लिख लिया। ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या रहता है दोस्तों हमारे पास? वेलोसिटी रहती है। तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम को क्या लिख लिया हमने? वी लिख लिया, तो क्या बन गया? Force into V. The force into velocity भी हमारे पास किसका formula रहता है? पावर का formula रहता है। वन किलो वाट आवर किसके बराबर होता है? थाउजेंड वाट के बराबर होता है। वन हॉर्स पावर किसके बराबर होता है? सेवन फोर्टी सिक्स वॉट के बराबर होता है दोस्तों। और वन किलो वाट आवर किसके बराबर होता है? Three point six into ten S power six joule के बराबर। टेन एस पावर सिक्स को क्या लिखते हैं दोस्तों? मेगा भी लिखते हैं, मैंने बताया था आपको। तो ये किसके बराबर होता है? थ्री पॉइंट सिक्स मेगा जूल के बराबर। अगर आपने टेन एस पावर सिक्स नहीं लिखना तो उसको जगह क्या लगा देते हैं हम? एम लगा देते हैं, जिसका मतलब होता है मेगा। नेक्स्ट हमारे पास डेप्थ फाइंड आउट करनी। डेप्थ फाइंड आउट कैसे करते हैं हम? जैसे सोनार की करते हैं, उसमें डिस्टेंस दिया होगा तो कैसे निकालेंगे इसको? Distance is equal to V upon T upon V multiply T upon two. ये हमारे पास डेप्थ निकालते या डिस्टेंस निकालते जब भी हम S O N A R sound and navigation and ranging को जब भी हम सोनार में ओशियन की डेप्थ निकालते हैं या डिस्टेंस निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं? D is equal to V multiply T upon two. Presence of hearing कितनी रहती है दोस्तों, ये भी हमने वीडियोस में कर रखी, वन बाय टेन या जीरो पॉइंट वन सेकेंड रहती है। और ये क्वेश्चन देखने को मिला था हमारे एग्जाम में, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास इको रिफ्लेक्शन के लिए सबसे मिनिमम डिस्टेंस कितना रहता है दोस्तों, सेवन पॉइंट टू मीटर रहता है। ये हमने वैल्यू दोस्तों अपनी वीडियोस में निकाल भी रखी है कि ये कैसे सेवन पॉइंट टू इसकी वैल्यू आती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, ये भी क्वेश्चन दोस्तों देखने को मिला है। पावर से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिला है, वन किलो वाट आवर इससे भी क्वेश्चन देखने को मिला है, वन हॉर्स पावर से भी आपको क्वेश्चन मिला है देखने को। नेक्स्ट हमारे पास ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, इससे भी क्वेश्चन आते हैं। तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, एफ is equal to क्या होता है दोस्तों, G M one M two upon R square रहता है, ठीक है। जिसमें जी की वैल्यू कितनी रहती है दोस्तों, six point six seven into ten is power minus nine minus eleven newton metre square kilogram inverse two, ठीक है, माइनस टू। तो ये इसकी वैल्यू रहती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैल्यू है, इसको याद कर लेना दोस्तों, ठीक है। मेरे को आप ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का डायमेंशनल फार्मूला बताएंगे क्या होता है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना दोस्तों, ठीक है। और अगर आपको वीडियो यूज़फुल लग रही है तो एक छोटा सा दिल क्या कर देना दोस्तों, रिएक्ट कर देना। देखो मैंने दिल भी बना दिया यहाँ पे, इसमें शेड भी कर देते थोड़ी सी। तो आप छोटा सा दिल किसमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लग रही होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास ग्रेविटी, ग्रेविटी की वैल्यू क्या रहती है हमारे पास, G M upon R square रहती है, ठीक है। जिसमें ग्रेविटी की वैल्यू कितनी रहती है, जी की वैल्यू कितनी रहती है, नाइन पॉइंट एट रहती है, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रेविटी की सबसे ज़्यादा मैक्सिमम कहाँ रहती है दोस्तों, पोल पे मैक्सिमम रहती है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा, जी पी लिखा। पी का मतलब क्या है, पोल्स। और यहाँ मैंने जी ई लिखा, इसका मतलब इक्वेटर। ग्रेविटी सबसे कम कहाँ रहती है, इक्वेटर पर रहती है मिनिमम, ठीक है। ग्रेविटी सेंटर ऑफ अर्थ में कितनी रहती है, हमेशा ज़ीरो रहती है, ठीक है। अब वी ई दोस्तों ये क्या है हमारे पास, वी ई की वैल्यू कितनी रहती है, under root two G M upon R रहती है, ठीक है। और दूसरा क्या है हमारे पास, वी ओ, और ओ का मतलब क्या है इसमें, ऑर्बिटल, एक कितनी रहता है, अंडर रूट जी आर रहता है। वी ई और वी ओ का आपस में रिलेशनशिप क्या है दोस्तों, V E is equal to under root two V O, ठीक है। ओ मैंने क्या है यहाँ पे, ऑर्बिटल वेलोसिटी। ई मैंने दोस्तों आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे ई मैंने क्या है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अपनी वीडियोस में मैंने बहुत अच्छे से आपको ये करवा रखा है, ये किसकी velocity, under root two G M upon R किसकी वेलोसिटी दोस्तों, ये आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएंगे। Under root two G M upon R जो मैंने यहाँ पे लिखा है, ये आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे इस वी के साथ क्या लिखा है, वेलोसिटी ऑफ ई लिखा है, ठीक है। ई इसमें क्या दोस्तों है, ये आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ई मैंने क्या है, ठीक है।
तो इसमें कितनी वैल्यू रहती है वी ई की? अंडर रूट, मैं यहाँ पे आंसर नहीं दूंगा, under root G M upon R रहती है, ठीक है। और वी ओ, इसमें से ओ क्या है दोस्तों, ओ का मैंने शायद आंसर दे दिया, और ओ का मैंने मतलब क्या है इसमें, ऑर्बिटल वेलोसिटी। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी कितनी रहती है हमारे पास, अंडर रूट जी आर रहती है, ठीक है। इनकी दोस्तों कुछ वैल्यू होती है, under root velocity of E की वैल्यू रहती है हमारे पास 11.2 किलोमीटर पर सेकंड, और वेलोसिटी ऑफ ओ, ओ मैंने ऑर्बिटल कितनी रहती है, 7.92 किलोमीटर पर सेकंड रहती है दोस्तों। तो आप मेरे को इसका ज़रूर आंसर देना कमेंट बॉक्स में कि ये वी ई है क्या, इसमें वी ई और वी ओ का आपस में रिलेशनशिप होता है, V E is equal to under root two V O, ठीक है। ये रिलेशनशिप भी बहुत बार exam में आया है, या कई बार क्या देते हैं दोस्तों, न्यूमेरिकल दे देते हैं जिसमें वी ओ की वैल्यू दे रखी होगी आपको, वी ई की निकालनी होगी, ठीक है। तो सिंपल सा न्यूमेरिकल आ जाता है। और ये दोनों वैल्यू जरूर जरूरी है दोस्तों। वी ई की वैल्यू कितनी होती है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होती है, और वी ओ की वैल्यू कितनी होती है, 7.92 पर किलोमीटर पर सेकंड रहती है। बढ़ते हम नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास मिरर फार्मूला, इसके हम न्यूमेरिकल भी बहुत बार कर चुके हैं। तो मिरर फार्मूला क्या होता है, one upon U U is equal to one upon V plus one upon F. U क्या होता है दोस्तों, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, वी क्या होता है इमेज का डिस्टेंस, एफ क्या इज इक्वल टू दोस्तों यहाँ पे एफ क्या होता है, फोकल लेंथ होती है। और कई बार आपको दोस्तों रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा होगा। रेडियस ऑफ कर्वेचर कैसे निकालते हैं हम, आर बाय टू एफ। उस पर फोकल लेंथ कैसे निकालते हैं दोस्तों, फोकल लेंथ हमेशा निकालते हैं radius of curvature divide by two, ठीक है। ये हमारे पास फोकल लेंथ होती है। मैग्निफिकेशन कैसे निकालते हैं हम, एच डैश, ये इमेज दे रखी होती है, हाइट की इमेज है, H dash upon A object की इमेज है, ठीक है। और ये दोस्तों जो हमारे पास इमेज बनती है वो उसकी हाइट है और ये ऑब्जेक्ट की हाइट है upon V upon U minus V upon U. कई बार मैग्निफिकेशन ऐसे भी निकालते हैं, यहाँ से आप वी की वैल्यू निकाल सकते हैं। वी की वैल्यू क्या है, H dash upon H multiply U, V is equal to minus H dash upon H upon multiply U, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास लेंस फार्मूला भी इसी की तरह होता है, ठीक है दोस्तों, तो जिसमें हमारे पास one upon minus minus one upon U plus one upon V is equal to one upon F. U और वी इसमें भी क्या रहते हैं दोस्तों, सेम रहते हैं। ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, वी मैंने इमेज का डिस्टेंस, एफ मैंने फोकल लेंथ, ठीक है। और इसका मैग्निफिकेशन दोस्तों हम निकालते हैं H dash upon H is equal to V upon U. उसमें माइनस वी अपॉन यू था, इसमें सिर्फ लेंस फार्मूले में वी अपॉन यू रहता है, माइनस नहीं लगता, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें मैग्निफिकेशन में निकालते वक्त। पावर ऑफ लेंस, इससे भी क्वेश्चन देखने को मिला हुआ है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पावर ऑफ लेंस। और पावर ऑफ लेंस की यूनिट क्या रहती है दोस्तों, इसका आंसर भी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। तो आपको तीन क्वेश्चन हो गए कमेंट बॉक्स में देने को, तो तीनों का आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना। पावर ऑफ लेंस कैसे निकालते हैं हम, P is equal to one upon F निकालते हैं। कैसे निकालते हैं, वन अपॉन फोकल लेंथ निकालते हैं। पर फोकल लेंथ दोस्तों मीटर में दे रखी होगी, अगर फोकल लेंथ सेंटीमीटर में दे रखी होगी तो एफ बाय हंड्रेड करेंगे, और ये हंड्रेड कहाँ चल जाता है, ऊपर चल जाता है, तो क्या बन जाता है, हंड्रेड अपॉन एफ हो जाता है, जब किस में देना हो, सेंटीमीटर में निकालना हो।
तो पावर ऑफ लेंस अगर सेंटीमीटर में है तो हंड्रेड बटे एफ, फोकल लेंथ अगर सेंटीमीटर में है तो हंड्रेड बटे एफ हो जाएगा, और अगर फोकल लेंथ मीटर में है तो वन बटे एफ ही रहेगा पावर ऑफ लेंस। तो पावर ऑफ लेंस ऐसे निकालते हैं। इसकी यूनिट क्या होती है दोस्तों, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। चार्ज कितना होता है हमारे पास, चार्ज, चार्ज कितना रहता है हमारे पास, चार्ज रहता है Q is equal to plus minus N E, ठीक है दोस्तों। एन इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रहते हैं, ई इसमें चार्ज रहता है, ठीक, ई इसमें इलेक्ट्रॉन का चार्ज रहता है जो कि हमारे पास minus one point six into ten is power minus nineteen coulomb रहता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट कैसे निकालते हैं हम, I is equal to charge upon time. Q मैंने क्या है दोस्तों, इसमें चार्ज है, चार्ज और टी मैंने क्या होता है, टाइम होता है। तो हम इलेक्ट्रिक करंट कैसे निकालते हैं, चार्ज अपॉन टाइम निकालते हैं, ठीक है। ओहम लॉ, रेजिस्टेंस कैसे निकालते हैं हमारे को, वी अपॉन आई निकालते हैं। रेजिस्टेंस हमारे को कैसे निकालते हैं हम, वी अपॉन आई लगाते हैं। और ओहम लॉ क्या होता है कि वी मैंने क्या होता है, potential difference is directly proportional to current, ठीक है। जब हम इसको कांस्टेंट लेते हैं तो V is equal to R I आ जाती है, यहाँ से आर की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, R is equal to V upon I आ जाएगी, ठीक है। तो इनमें से अगर आपको दोस्तों आई दिया तो आप आर, अगर आर आई और वी दे रखा तो आर फाइंड आउट कर सकते, अगर वी और आर दे रखा तो आई फाउंड कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे सिंपल सा न्यूमेरिकल आता है, फॉर्मूले में पुट करना और आपको आंसर मिल जाएगा। जब हमारे पास रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्टेड होते तो उसका टोटल रेजिस्टेंस क्या होता है हमारे पास, टोटल रेजिस्टेंस रहता है हमारे पास R is equal to R one plus R two plus R three. और अगर पैरेलल लगे होंगे तो कैसे निकालेंगे हम, रेजिस्टेंस पैरेलल लग रहे हैं one upon R plus one upon R, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ठीक है। और सीरीज में कैसे होता है रेजिस्टेंस, ऐसे होते हैं दोस्तों, ये ऐसे दे रखा होगा आपको डायग्राम, ठीक है। और अगर पैरेलल में दे रखे होंगे तो कैसे होंगे दोस्तों, एक ऐसे एक दूसरे के क्या होंगे, पैरेलल होंगे। या मान लो टू ओम है, थ्री ओम है, फोर ओम है, तो पैरेलल में कैसे निकालेंगे, one upon two plus one upon three plus one upon four, इनको एलसीएम लेंगे और निकाल देंगे, ठीक है। और अगर यही सीरीज में दे रखे टू आगे थ्री और ये फोर, अगर टू थ्री और फोर, तो इन सबको क्या करेंगे, प्लस करेंगे, चार दो छः और तीन नौ ओम इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा था। Heating law of electric current, जिसको जूल लॉ ऑफ हीटिंग भी बोलते हैं, तो किसके बराबर होता है, H is equal to I square R T के बराबर। आई मैंने करंट, आर मैंने रेजिस्टेंस, टी मैंने टाइम और एच मैंने हीट, ठीक है दोस्तों। तो ये भी सिंपल सा न्यूमेरिकल आता है, वैल्यू पुट करेंगे और आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर पावर निकालना है in term of electric current, तो कई बार क्या होता है, power is equal to V square upon R होते हैं in term of electric current. अगर आपको क्या पोटेंशियल डिफरेंस भी दे रखा है और वोल्ट भी दे रखा है, ठीक है दोस्तों, और साथ में पोटेंशियल डिफरेंस वी मैंने क्या होता है, इसमें पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है और आर मैंने क्या होता है, रेजिस्टेंस दे रखा, तो आप पावर निकाल सकते हैं, ठीक है। ये भी एक इम्पॉर्टेंट आपका पॉइंट है या इम्पोर्टेंट formula है जिससे आपको न्यूमेरिकल देखने को मिल जाता है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास फ्रीक्वेंसी, इससे भी बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल देखने को मिलते हैं। फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ और स्पीड आपस में रिलेशनशिप में रहते हैं ये तीनों ही, ठीक है। तो इससे न्यूमेरिकल देखने को बहुत मिलते हैं। तो इसको हम nu is equal to C upon lambda, ठीक है, जिसमें से न्यू का मतलब होता है वेवलेंथ आपको दी दे रखी होगी या तो स्पीड दे रखी होगी, स्पीड या वेलोसिटी बोलते हैं हम सी या वी, ठीक है। अपॉन लैम्डा मैंने क्या होता है दोस्तों, लैम्डा मैंने होता है फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो कैसे हम इसको फाइंड आउट करते हैं, दो चीज़ें आपको दे रखी होगी, ठीक है, तीसरी आपको निकालनी होती है। सिंपल सा न्यूमेरिकल होता है, वैल्यू दो की वैल्यू दे रखी होगी, तीसरी आपको क्या करनी होती है, निकालनी होती है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास फेज डिफरेंस, ये फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस से आपको न्यूमेरिकल देखने को मिल जाता है। तो कैसे निकालते हैं हम, इसका रिलेशनशिप क्या है, phase difference, phase difference which is equal to two pi by lambda into path difference, ठीक है। यहाँ पे आपको देख दिख रहा होगा स्क्रीन पर, phase difference is equal to two pi बटे लैम्डा इंटू पाथ डिफरेंस। तो अगर पाथ डिफरेंस की वैल्यू दे रखी है तो फेज डिफरेंस निकाल सकते हैं, अगर फेज डिफरेंस की वैल्यू दे रखी है तो पाथ डिफरेंस निकाल सकते हैं। Time period of simple pendulum, time period of simple pendulum कितना होता है, T is equal to two pi under root L upon G, L मैंने लेंथ होता है, जी मैंने ग्रेविटी होता है, ठीक है। तो वैल्यू पुट करेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। De Broglie wavelength in term of potential difference, अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा और आपको बोला डी ब्रोगली वेवलेंथ निकालो तो कैसे फाइंड आउट करते हैं हम, कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो इसको फाइंड आउट करते हैं हम twelve point two seven, twelve point two seven upon under root V, under root V मैंने क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है। तो दोस्तों यहाँ मैंने आपको शायद गलत लिखा है, यहाँ पे लैम्डा मैंने क्या होता है, यहाँ पे लैम्डा मैंने वेवलेंथ होता है, यहाँ मैंने उल्टा लिख दिया दोस्तों, सॉरी। लैम्डा मैंने क्या होता है, वेवलेंथ होता है, और न्यू मैंने क्या होता है, न्यू मैंने क्या होता है, फ्रीक्वेंसी होता है। यहाँ मैंने आपको शायद गलत बता दिया, ठीक है, मैंने खुद गलत लिखा है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको इंटरचेंज कर देना, लैम्डा मैंने क्या होता है, वेवलेंथ होता है, न्यू मैंने क्या होता है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी रहता है, ठीक है। तो फार्मूला तो सेम रहता है दोस्तों, nu is equal to C upon lambda. C और वी, या तो स्पीड दे रखी होगी या वेलोसिटी दे रखी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे स्पीड और वेलोसिटी में कन्फ्यूजन मत होना, ठीक है। न्यू मैंने क्या होता है दोस्तों, फ्रीक्वेंसी, और लैम्डा मैंने क्या होता है, वेवलेंथ होता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट हमारे पास अगर मोमेंटम निकालना हो किसी इलेक्ट्रॉन का तो कैसे निकालेंगे हम, P is equal to under root two M electron volt, ठीक है, टू एम ई वी, ठीक है। ई मैंने चार्ज, वी मैंने वोल्ट, एम मैंने मास, ठीक है। ये क्वेश्चन दोस्तों देखने को मिला था energy stored in magnetic field, तो एनर्जी कैसे निकालते हैं, E is equal to one upon L I square. L I हमारे पास लेंथ दे रखी होती किसी कॉइल की, ठीक है।
इसमें लेंथ दे रखी होती है किसी कॉइल की, आई मैंने करंट, ठीक है, वैल्यू पुट करनी और डायरेक्ट आपको एनर्जी निकल जाएगी। तो यही दोस्तों आपको टेंथ तक के सारे जितने भी आपसे न्यूमेरिकल बनते हैं, जितने भी टॉपिक्स हैं, वो सारे फॉर्मूले आपको यहाँ लिख के दे दिए हैं। इसकी पीडीएफ भी हम आपको टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर डालेंगे, ठीक है। तो दोस्तों एक और आपसे एक और एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर शेयर करना, ठीक है, क्योंकि बहुत से बच्चे हम देखते हैं कि आप वीडियोस देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते। तो आपसे एक छोटी सी हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और हमारे चैनल को लाइक और कमेंट ज़रूर करना। Thanks for watching this video.